Welcome to ROSHI HAYAT kitchen. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज हम बनाएंगे zarda, जिसे लोग meethe chawal ही बोलते हैं, और ये बहुत ही ज़बरदस्त बनता है। इसको हम बनाएंगे आज एक नई ट्रिक के साथ में, एक बिल्कुल नई रेसिपी के साथ में हम इसको बनाएंगे और ये बहुत ही ज़बरदस्त बन के तैयार होगा। एकदम खिले खिले चावल इसके बनेंगे और खाने में तो इतना टेस्टी होगा जैसे हम लोग शादियों में दावतों में खाते हैं ना, बिल्कुल वही वाला टेस्ट होगा। तो चलिए इस शादियों वाले ज़र्दे को बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो zarda बनाने के लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पर पानी लिया है और पानी मैंने यहाँ पर साढ़े चार कप पानी लिया है, यानी फोर एंड हाफ कप पानी लिया है। और इसको हम रख देंगे बॉईल होने के लिए और इसके साथ इसमें डालेंगे वन फोर्थ टेबल स्पून मैंने यहाँ पर ऑरेंज रेड फूड कलर लिया है। अगर आपको लगे कि यहाँ पर कलर ये जो है वो थोड़ा कम है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं। और इसके बहुत अच्छी खुशबू के लिए मैं डालूँगी दो हरी इलायची डालूँगी, जिसके मैंने इस तरह से मुंह खोल दिए हैं। और अब इसमें एक हम बॉईल आने देंगे। और यहाँ मैंने लिया है तकरीबन डेढ़ कप चावल लिए हैं, यानी वन एंड हाफ कप। और इसको मैंने पानी में सोक कर दिया था। मैंने यहाँ पर सेला चावल का यूज़ किया है और तकरीबन दो घंटे के लिए मैंने इसे पानी में सोक कर दिया था। जो कि हम zarda बनाते हैं ना, तो वो इन चावलों से बहुत अच्छा बनता है। आप चाहें तो बासमती चावल से ही बना सकते हैं, लेकिन जो बात इस सेला चावल से बनाने में आती है वो बासमती से नहीं आती है। तो इस चावलों को मैंने अच्छे से सोक कर दिया था। अब इसको मैंने बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है। और इधर देखिए ये पानी में अच्छे से बॉईल भी आ चुका है। अब इसमें हम चावल डाल देंगे, जो हमने भिगो के और धो के रखे थे ना, वो वाले चावल इसमें हम डाल देंगे। और बहुत एहतियात के साथ में इसे डालिए क्योंकि पानी बहुत गर्म है और अगर छींटे आ गई तो आपके हाथ भी जल सकता है। और देखिए चावलों को इसके अंदर हमने डाल दिया है। फ्लेम हम रखेंगे हाई पर और हाई फ्लेम पर हम इस चावलों को अच्छे से पकने देंगे। सबसे पहले इसमें हम एक बॉईल आने देंगे। और ये देखिए चावलों में बॉईल आना स्टार्ट हो गया है। अब हमें यहाँ पर चावलों को गला लेना है। तो फ्लेम हम कर देंगे मीडियम टू लो के बीच में और चावलों को हम अच्छे से कुक होने देंगे। एकदम टेंडर होने तक इसे हमें पकाना है, यानी कि हंड्रेड परसेंट। यहाँ पर सबसे ज़रूरी पॉइंट, अगर चावल यहाँ पर थोड़े से भी कच्चे रह गए या अगर आपने सोचा कि नाइन्टी परसेंट तक हम चावल उबाल लेंगे, तो जो जिस ट्रिक से हम zarda बनाएंगे उस ट्रिक से बनाने के लिए चावलों को हंड्रेड परसेंट पकाना बहुत ज़रूरी है, वरना चावल आपके जब हम चाशनी में डालेंगे ना तो वो ऐंठ जाएंगे, यानी कि बहुत कड़क सी zarda बनेगा, बिल्कुल सॉफ्ट नहीं बनेगा। तो इसके लिए यहाँ पर चावलों को बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तक आप पकाइए। और देखिए चावल हमारे अच्छे से गल गए हैं। अब इसको हम छान लेंगे, पानी जो है उसको डिस्कार्ड कर देंगे और छने हुए चावलों को एक तरफ रख लेंगे। अब हम बनाएंगे यहाँ पर इसकी चाशनी, जिसके लिए मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें अब मैं डालूंगी दही। आधा कप मैंने दही लिया है और ये बिल्कुल फ्रेश दही है। बस सबसे ज़रूरी पॉइंट कि आप यहाँ पर खट्टे दही का यूज़ ना करें। और अब यहाँ लेंगे हम डेढ़ कप चीनी लेंगे। जितना हमने चावल लिया है उतनी ही क्वांटिटी में हम चीनी लेंगे। zarda के लिए बिल्कुल इक्वल मात्रा होनी चाहिए चीनी की और चावल की, लेकिन अगर आप चाहें तो चीनी की क्वांटिटी थोड़ी सी कम भी कर सकते हैं। और इसके साथ ही डालेंगे दो बड़े चम्मच हम पानी के डालेंगे। फ्लेम हम रखेंगे मीडियम टू हाई के बीच में और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पर हमें इसको इतनी से मिक्स करना है कि ये जो चीनी हमने डाली है ना, ये एकदम मेल्ट हो जाए और एक चाशनी सी बननी स्टार्ट हो जाए। सिर्फ इतनी ही चाशनी हमें इसको पकानी है कि हल्के हल्का सा इसमें बबल से आने लगे। बहुत ज़्यादा चाशनी हम नहीं पकाएंगे वरना चावल हमारे कड़क हो जाएंगे। जब आपको लगे कि इसमें हल्का सा बॉयल आना स्टार्ट हो गया है, उस स्टेज पर हम जो हमने चावल बॉयल करके रखे थे ना, उन चावलों को इसमें हम डाल देंगे और इसे मिक्स करेंगे। यानी जो चीनी है ना, वो चावलों में अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए। तो देखिए इस तरह से हम सारे चावलों में चीनी को मिक्स कर देंगे।
और देखिए इसमें सारी चीनी को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हमें इसको पकने देना है, यानी इतना पकाना है कि जो चीनी है ना वो एकदम से मेल्ट हो जाए। और ये देखिए सारी चीनी इसमें अच्छे से मेल्ट हो गई है। और अब हमें इसको जो हमने चीनी डाली थी ना, इसको हमें बिल्कुल ड्राई कर लेना है। तो अब इसको हाई फ्लेम पर रख के ही हम ड्राई करेंगे। फ्लेम को बिल्कुल मीडियम टू लो पे आप मत करिए, बस हाई फ्लेम पर हमें इसको जो चाशनी है इसकी है ना, उसको ड्राई करना है, क्योंकि इसके चावलों को तो हमें गलाना ही नहीं है, चावल तो हम सारे गला चुके हैं। तो इसको हाई फ्लेम पर हम पानी को अच्छे से खुश्क होने देंगे और बीच में इस तरह से मैं एक दो बार हम स्टर करते रहेंगे। बस ज़्यादा इसको मत चलाइए वरना जो चावल है ना वो टूट जाएंगे। और ये देखिए कितना ज़बरदस्त कलर आ रहा है इस पर। और अब इसमें हम डालेंगे ड्राई फ्रूट्स, जिसमें मैंने लिए हैं पंद्रह बादाम ले लिए हैं, एक चौथाई कप के करीब काजू लिया है, दो टेबल स्पून किशमिश ली है, एक टेबल स्पून मैंने चिरौंजी ली है और एक टेबल स्पून मैंने पिस्ता लिया है। और इनको इस तरह से मैंने कट कर लिया है। आप अपनी पसंद के यहाँ पर कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं या इसको आप चाहें तो बिना ड्राई फ्रूट्स का भी बना सकते हैं, लेकिन डालेंगे तो टेस्ट थोड़ा ज़्यादा अच्छा आएगा। तो आधी आधी क्वान्टिटी में हम ड्राई फ्रूट्स यहाँ पर डाल देंगे। इसका यहाँ इसमें डालने का इसका रीज़न ये है ड्राई फ्रूट्स का कि ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाते हैं zarda के साथ में और देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं और खाने में भी इसका टेस्ट अच्छा लगता है। तो इसीलिए हम इसको बीच में डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स को zarda के साथ में और इसको इस तरह से मिक्स कर लेंगे।
और देखिए इसमें थोड़ा सा पानी अभी है तो इसको भी हम अच्छे से ड्राई होने तक पका लेंगे। और ये देखिए, ये आप देख रहे हैं सारा पानी इसने ड्राई कर लिया है और एकदम खिला खिला zarda बन के हमारा तैयार हो रहा है। बस ये थोड़ा सा पानी इसमें नीचे की तरफ रह गया है, इसको भी हम अच्छे से ड्राई होने तक पका लेंगे। और एक दो बार इसको हम इस तरह से स्टर करेंगे और, और ये देखिए बहुत ज़बरदस्त zarda बन के हमारा तैयार हो रहा है। और जब आपको लगे कि इसमें पानी सारा ड्राई हो चुका है तो उस स्टेज पर हम डालेंगे इसमें मावा डालेंगे, यानी कि खोया। और ये मेरा होममेड है और मैंने आधा कप मावे का यूज़ किया है। इसका वीडियो मैं शेयर कर चुकी हूँ, आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं कि घर में सिर्फ तीन मिनट के अंदर मावे को हम कैसे बना सकते हैं। तो इसकी मावे की आधी क्वांटिटी हम जर्दे के अंदर अभी मिक्स कर देंगे, जिससे कि बिल्कुल इसमें Shadiyoon wale zarde का टेस्ट आएगा। और इसके साथ ही डालूंगी मैं दो बड़े चम्मच मैंने टूटी फ्रूटी के लिए है, इसको भी हम डाल देंगे। और बिल्कुल थोड़े थोड़े से हम बचा लेंगे गार्निशिंग के लिए। और ये देखिए आप देख रहे हैं सारी चीज़ें इसमें हमने डाल दी हैं। कितना ज़बरदस्त इसको देखने में लग रहा है ये। और अब इसको भी हम मिक्स कर लेंगे। इसमें आप अपनी पसंद से कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, चेरी डाल सकते हैं, टूटी फ्रूटी डालिए। और अगर आप चाहें तो इसके अंदर जब हम सर्व करेंगे तो उस टाइम आप इसमें थोड़ी सी मिठाई का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा लगेगा। अब हम फ्लेम को कर देंगे बिल्कुल मीडियम टू लो के बीच में और इसे कवर करके रख देंगे पाँच मिनट के लिए। और अब इसमें हम लगाते हैं तड़के की तैयारी, जिसमें मैंने एक चौथाई कप के करीब देसी घी का यूज़ करा है। आप चाहें तो यहाँ पर डालडा का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो असली टेस्ट आता है वो देसी घी में ही आता है। घी हमारा मेल्ट हो चुका है तो अब इसमें हम डालेंगे चार मैंने लौंग ली है और तीन मैंने हरी इलायची ली है। लौंग हरी इलायची का मैंने इस तरह से मुंह खोल दिया है, जिससे फ्लेवर जो है ना इलायची का वो घी के अंदर रिलीज़ हो जाए। अब इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे घी में। और ये देखिए बहुत ज़बरदस्त खुशबू आने लगी है, लौंग और इलायची अच्छे से फ्राई हो गई है। अब इसको हम घी को लेके और जर्दे के अंदर डाल देंगे, देखिए इस तरह से। और ये तड़का हमारा लग के तैयार हो गया है। और फटाफट इसको इसकी लिड को हम कवर करके रख देंगे। और अब इसके साथ डालेंगे हम एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर केवड़ा लिया है, वो भी हम डाल देंगे। आपको केवड़े का फ्लेवर पसंद है तो यहाँ पर ज़रूर ऐड कीजिए, बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आती है। और अब इसको कवर करके रख देंगे हम सिर्फ पाँच मिनट के लिए। फ्लेम हमने ऑफ़ कर दी है और पाँच मिनट के बाद में इसको हम सर्व करेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको सर्विंग डिश में निकाल लिया है। अब हमें इसको थोड़ी सी गार्निशिंग करनी है, जिसके लिए मैंने यहाँ पर डालूंगी। सबसे पहले हम काजू डालेंगे, जो कि हमने जो उठाए थे ना थोड़े से, वही वाले सारे ड्राई फ्रूट्स इसके अंदर हम डाल देंगे, जो देखने में ऊपर से बहुत अच्छे लगेंगे। तो थोड़े थोड़े करके सारे ड्राई फ्रूट्स आप इसमें डाल दीजिए। और देखिए इसमें अब हम किशमिश भी डाल देंगे, चिरौंजी भी हमने डाल दी है।
और इसके साथ ही अब हम डालेंगे इसमें बादाम। आप अपनी पसंद से यहाँ पर कोई भी ड्राई फ्रूट से इसको डेकोरेट कर सकते हैं, या तो चाहे तो छोटे छोटे जो अशरफियाँ होती हैं या बादाम, सॉरी, जो रसगुल्ले होते हैं, गुलाब जामुन होते हैं, स्पंज होते हैं या चमचम, आप यहाँ पर उसको किसी से भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त लगती है मिठाई भी zarda के अंदर। और देखिए ऊपर से थोड़ा सा हमने इसमें मावा डाल दिया है और देखने में कितना ज़बरदस्त लग रहा है। थोड़े से पिस्ते से इसे गार्निश हम करेंगे और इसके साथ ही डाल दिया हमने थोड़े से इसमें टूटी फ्रूटी डाल दी है। और ये देखिए, ये आप देख रहे हैं ज़बरदस्त zarda बनके हमारा तैयार हो गया है। बिल्कुल वही वाला टेस्ट है इसका जो कि हम लोग Shadiyoon में खाते हैं या दावतों में खाते हैं। बहुत ही टेस्टी रेसिपी और आपने देखा कितनी नई रेसिपी है ये एकदम से। बहुत ही जब आप इसको खाएंगे ना तो इसका टेस्ट आप भुला ही नहीं भूलेंगे। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, एकदम क्विक रेसिपी है और नो फेल रेसिपी, यानी कि इसमें zarda को ऐंठने का कोई टाइम ही नहीं मिलेगा, बिल्कुल भी नहीं ऐंठेगा ये, बिल्कुल सीधा सीधा रहेगा और एकदम खिला खिला चावल बन के तैयार होगा। तो ये देख रहे हैं आप, पास से दिखाया मैंने आपको कितनी ज़बरदस्त है, एक एक दाना इसका खिला हुआ है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अगली बार जब भी आपके घर में कोई पार्टी हो तो मैं zarda ki recipe को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। मुझे उम्मीद है कि मेरी रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। और मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे थम्स अप का बटन है उस पर क्लिक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, इसके साथ ही बेल आइकन के बटन पर भी क्लिक कीजिए। ऐसा करने से मेरे वीडियो से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले मिलेगा। मेरी वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें, दुआ में याद रखें। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।